So hey everyone, welcome back to another video on my channel. और आज हम बात करने वाले हैं Swiggy के revenue breakdown या Swiggy के revenue sources क्या-क्या है और उसने किस सोर्स से कितना पैसा कमाया है 2020 में, ये सब मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। तो वीडियो को एंड तक देखिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। तो हम बात करने वाले हैं Swiggy के रेवेन्यू के बारे में। तो जो उसने 2019 में कमाए थे वो थे, कमाए नहीं बोलूँगा इसको, बोलूँगा रेवेन्यू अर्न कर रहा था, मतलब इतने की सेल्स करी थी। इसमें से एक्सपेंस माइनस करेंगे तब प्रॉफिट एंड लॉस आता है। तो रेवेन्यू जो अर्न किया था उन्होंने 1128 करोड़ का अर्न किया था 2019 में, जो 2020 में फाइनेंशियल ईयर 2020 में 2696 करोड़ हो गया है, मतलब कि ढाई गुना से ज़्यादा बढ़ा है उनका रिवेन्यू। और बात करें इस रिवेन्यू के ब्रेकडाउन की, तो बात करते हैं कि 2696 करोड़ में से किस किस सोर्सेज से उन्होंने कितने कितने पैसे कमाए हैं। तो सबसे बड़ा सोर्स है वो है कमीशन इनकम, 1502 करोड़ रुपए, यानी 55% से ज़्यादा उन्होंने कमीशन इनकम से कमाई है जो वो अपने रेस्टोरेंट पार्टनर से लेते हैं। फॉर एग्जांपल अगर किसी रेस्टोरेंट पार्टनर का बिल आता है 100 या 150 रुपये, तो उससे 20, 25, 15 हर रेस्टोरेंट के हिसाब से अलग-अलग कमीशन चार्ज करते हैं रेस्टोरेंट ओनर से उनको ऑर्डर्स के लिए। तो कमीशन से सबसे ज़्यादा 1502 करोड़ रुपये कमाए हैं। उसके बाद आते हैं डिलीवरी फीस, जो आपसे चार्ज करते हैं ना, फॉर एग्जांपल आपसे 20 रुपये, 30 रुपये, 40 रुपये, कहीं कहीं किसी में 50 रुपये डिलीवरी के नाम पे चार्ज करते हैं। उससे उन्होंने 546 करोड़ रुपए, लगभग 20% के हिसाब से, 20% के लगभग 546 करोड़ रुपए 2696 करोड़ में से डिलीवरी इनकम के नाम के हैं। उसके बाद आता है सेल ऑफ फूड, ये भी इनका बहुत तेज़ी से बढ़ा, मतलब 6 गुना तेज़ी से बढ़ा ये बिजनेस, अपना खुद का क्लाउड किचन का बिजनेस। क्या होता है कि Swiggy ने कुछ अपने खुद के रेस्टोरेंट लिस्ट कर रखे हैं जो खुद का सामान बेचते हैं और आपको पता नहीं लगता ये Swiggy का खुद का रेस्टोरेंट है या नहीं है। आपको हमेशा जनरली टॉप पे भी दिखते होंगे ये रेस्टोरेंट। तो उनसे मतलब जो अपने क्लाउड किचन का बिजनेस है, खुद के रेस्टोरेंट्स हैं, उनसे उन्होंने 15% यानी 405 करोड़ रुपए कमाए। इसको देख के तो मैं भी शौक में था कि क्लाउड किचन का बिजनेस इतना ज़्यादा है। इससे पता लगता है कि डाटा कितना इंपॉर्टेंट है और उसी डाटा के बेस पे क्लाउड किचन से पैसे कमाते हैं Swiggy वाले। उसके बाद आते हैं एड इनकम। आप देखे होंगे ना, कुछ रेस्टोरेंट प्रमोटेड में आता है, कुछ रेस्टोरेंट्स ऊपर आते हैं, कुछ रेस्टोरेंट्स पे आपको देखेंगे हमेशा ऊपर ऊपर दिखाते हैं, तो उनसे भी चार्ज करते हैं पेपर क्लिक के नाम पे, एड प्लेसमेंट के लिए। तो उनसे एड इनकम के नाम पे जो उन्होंने कमाए हैं 180 करोड़ पे, और बाकी छोटे मोटे इनकम है 63 करोड़ रुपीस। इसके बाद इन्होंने इन्वेस्टमेंट जो अपनी थी, जो उनके पास एक्स्ट्रा फंड है, उसको इन्वेस्ट करके भी कुछ, कुछ 200 करोड़ से लगभग ऊपर कमाए हैं, उससे भी उनको कुछ काफ़ी अच्छी अर्निंग हुई है। तो ये था revenue breakdown Swiggy का। अगर आपको Swiggy का business model जानना है तो आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं, मैंने पूरा डिटेल में समझा रखा है कि कैसे Swiggy का business model काम करता है। और वो वीडियो 2-3 साल पुरानी है, तो धीरे-धीरे ये जो मैंने और भी आपको पैरामीटर्स बताएं जिससे वो अर्न करता है मनी, वो भी ऐड हो गए हैं भी आने वाले सालों में। तो ये था Swiggy का revenue breakdown. अब बात करते हैं एक्सपेंसेस की। जो 2019 में थे उनके एक्सपेंसेस थे 3659 करोड़ और 2020 में वो बढ़ के वोपिंगली 6864 करोड़ रुपीस हो सकते हैं, हो गए हैं। मतलब कि 2696 करोड़ रुपए कमाने के लिए उन्होंने 6864 करोड़ रुपीस खर्च कर दिए हैं। यानी जो उनका लॉस आ रहा है, जो 2019 में 2362 करोड़ था, वो 2020 में बढ़ के 3909 करोड़ रुपीस हो गया। मतलब इतना लॉस में है Swiggy 2020 के फाइनेंशियल ईयर में। तो ये था एक Swiggy के रेवेन्यू के ऊपर वीडियो जिसमें मैंने आपको 2019 और 2020 के रेवेन्यू फिगर्स का कंपैरिजन किया। सेम ही लाइन पे मैं एक जोमैटो की भी वीडियो बनाऊंगा कि जोमैटो को, जोमैटो को कितना रेवेन्यू और उन्होंने कितना एक्सपेंस खर्च किया। साथ ही साथ एक कंपैरिजन वीडियो भी बनाऊंगा Swiggy के फाइनेंशियल्स और जोमैटो के फाइनेंशियल्स के बारे में। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, मैं आपके लिए ऐसी ऐसी वीडियोस लाता रहता हूँ। मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, signing off for the day, take care.